इस लेक्चर में हम Insect wings के मॉडिफिकेशन के बारे में स्टडी करेंगे। insects में टू पेयर्स ऑफ wings होते हैं। एक सवाल आपके दिमाग में भी आया होगा कि कैसे ये दोनों पेयर्स ऑफ wings एक साथ बीट करते हैं। कुछ प्रिमिटिव insects जैसे ड्रैगन फ्लाई और डैमसल फ्लाई के अंदर wings कंप्लीटली सेपरेटली वर्क करते हैं, लेकिन ज़्यादातर insects में फोर एंड हाइंड wings आपस में कपल्ड होते हैं, यानी जॉइंटेड होते हैं, जिससे वो एक सिंगल यूनिट की तरह फंक्शन करते हैं। यानी इस Coupling के कारण insects आपको टू पेयर्स ऑफ wings के साथ नहीं दिखेंगे, यानी चार विंग नहीं दिखेंगे, सिर्फ दो विंग बीट करते हुए दिखेंगे। फोर और हाइंड विंग की Coupling के कारण दोनों wings सिंक्रोनाइज्ड वे में मूव करते हैं, जिससे एरोडायनेमिक एफिशिएंसी और भी ज़्यादा इंप्रूव हो जाती है। सिंपल वर्ड्स में देखें तो फोर और हाइंड विंग एक कपल की तरह एक्ट करते हैं, वो वाले कपल नहीं। इस Coupling के लिए insects में कुछ स्पेशल स्ट्रक्चर्स होते हैं। ये स्ट्रक्चर्स कोई लोब, ब्रिस्टल, हेयर्स या स्पाइंस के फॉर्म में हो सकते हैं, जो कि हुक या चेन की तरह एक्ट करते हैं, जिनसे फोर और हाइंड विंग आपस में अटके रहते हैं। Insects में four different types of coupling पाई जाती है, जिसमें से सबसे पहली Coupling है Hamulate टाइप। Hamulate टाइप की Coupling ज़्यादातर insects में पाई जाती है। इसके अंदर पीछे वाले विंग की कॉस्टल मार्जिन पे कर्व्ड हुक लाइक स्ट्रक्चर्स पाए जाते हैं, जिन्हें हेम्युलाई बोला जाता है। ये hook like structure fore wing की पीछे वाली margin, that is anal margin के अंदर लॉक हो जाते हैं। इस तरह की Coupling आपको ऑर्डर हाइमेनोपेटेरा के insects में मिलेगी, जिसमें वास्प्स एंड बीज आती है। अगली Coupling टाइप है jugate type. Jugate word wings में सबसे पीछे की तरफ इलोंगेटेड रीजन होता है। इस टाइप की Coupling में फोर विंग के जुगम रीजन इलोंगेटेड होके एक लोब लाइक स्ट्रक्चर बनाता है, जो कि हाइंड wings की कॉस्टल मार्जिन में लॉक हो जाता है और इस तरह से ये Coupling होके दोनों wings एक सिंगल यूनिट की तरह एक्ट करते हैं। इस तरह की coupling primitive lepidopteran family Hepialidae के मेंबर्स जैसे कि कुछ मॉथ्स के अंदर ही पाई जाती है।
अगली Coupling टाइप है Amplexiform. ये Coupling टाइप सबसे simplest type of wing coupling है क्योंकि इसमें कोई भी लिंकिंग स्ट्रक्चर प्रेजेंट नहीं होता wings में। इसमें फोर विंग का पीछे वाला margin that is anal margin और हाइंड wings का आगे वाला margin that is costal margin एक दूसरे पे ओवरलैप्ड होते हैं, यानी एक ब्रॉड ओवरलैपिंग होती है एडजेसेंट मार्जिन्स में। Amplexiform type of coupling mainly butterflies में पाई जाती है। अगली टाइप की Coupling है Frenate type. Frenate type of coupling two types की होती है। मेल्स के अंदर Frenate male type of coupling होती है जिसमें हाइंड wings पे स्टाउट हेयर्स प्रेजेंट होते हैं, यानी मोटे हेयर्स होते हैं जो कि कनेक्टिंग ऑर्गन की तरह काम करते हैं और इन्हें फ्रीनुलम बोला जाता है, जो कि हाइंड wings की कॉस्टल मार्जिन पे प्रेजेंट होता है। फ्रीनुलम फोर wings में प्रेजेंट एक कर्व्ड हुक लाइक प्रोसेस के अंदर फिक्स हो जाता है और वहीं female frenate type of coupling के अंदर frenulum a group of hair से बना होता है और ये फोर wings में प्रेजेंट हेयर्स के पैचेस के अंदर जाके फिक्स हो जाते हैं। फ्रीनुलम जहाँ पे जाके फिक्स होते हैं उस फोर विंग के स्ट्रक्चर को रेटिनेकुलम कहा जाता है, इसलिए इस Coupling टाइप को रेटिनेकुलम टाइप भी बोला जाता है। इस तरह की Coupling आपको फ्रूट सकिंग मॉथ या हॉक मॉथ्स में मिलेगी। Insects में wings सबसे इम्पॉर्टेंट स्ट्रक्चर है उनकी आइडेंटिफिकेशन और क्लासिफिकेशन के लिए, क्योंकि सिर्फ wings की एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी देख के आप insects को इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कौन सा इंसेक्ट कौन से ऑर्डर से बिलोंग करता है या कौन सी फैमिली से, और इवन सेम जीनस के अंदर डिफरेंट स्पीसीज आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। जैसे कि लेमन बटरफ्लाई, इसके wings में येलो पैचेस दिखेंगे। ठीक इसी तरह मोनार्क बटरफ्लाई में देखें तो आपको ब्राउन कलर के पैचेस मिलेंगे। बटरफ्लाइज ऑर्डर लेपिडोप्टेरा में आती है। इसके अलावा और ऑर्डर्स में देखें जैसे कि कॉलियोपटेरा, जिसमें बीटल्स आते हैं, उनके wings बटरफ्लाइज से काफ़ी अलग दिखेंगे। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि सिर्फ wings देख के आप insects को काफ़ी आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं और उनको क्लासिफाई कर सकते हैं, क्योंकि हर इंसेक्ट का distinct and unique colour, pattern, shape and size होता है। अब wings डिफरेंट insects में उनकी हैबिटेट के हिसाब से डिफरेंट फंक्शंस भी परफॉर्म करते हैं।
जिसके बेसिस पे insects में wings डिफरेंट टाइप्स में क्लासिफाई किए जा सकते हैं। तो इसमें पहला टाइप है Tegmina wings. कुछ insects जैसे ग्रास हॉपर्स और कॉकरोचेस, इनके फोर wings लेदरी और टफ होते हैं, जो कि डेलिकेट हाइंड wings को प्रोटेक्ट करने का फंक्शन करते हैं। अब Tegmina wings का टफ और हार्डनेस के कारण इनका वेट ज़्यादा होता है, जिसके कारण ये फ्लाइंग में हेल्प नहीं करते। इनका फंक्शन सोलली प्रोटेक्शन का होता है। ग्रास हॉपर जब ग्राउंड पे होते हैं तो Tegmina टाइप के फोर wings इन्हें एडिशनल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं। एलाइट्रा wings, ये हैवीली स्क्लेरोटाइज्ड और हार्ड शेल लाइक wings होते हैं। बीटल्स के फोर wings एलाइट्रा टाइप के होते हैं। बीटल्स के फोर विंग एक हार्ड शेल की तरह एक्ट करते हैं और हाइंड मेम्ब्रेनस wings और एब्डोमेन को प्रोटेक्ट करते हैं। इतने ज़्यादा हार्ड wings होने के कारण बीटल्स में फोर wings फ्लाइंग में हेल्प नहीं करते और एलाइट्रा wings में Wing venation एब्सेंट होता है। तो बीटल्स को फ्लाई करते समय एलाइट्रा that is अपने फोर wings ऊपर की तरफ उठाने पड़ते हैं और एक सर्टेन एंगल पे रखने पड़ते हैं ताकि हाइंड मेम्ब्रेनस wings बाहर निकल सके और बीटल्स फ्लाई कर सके। Hemelytra wings. Hemelytra wings order Hemiptera के insects that is bugs में मिलते हैं। बग्स के फोर wings का बेसल हाफ पार्ट जो कि हेड से स्टार्ट होता है थिक और लेदरी होता है, जस्ट लाइक एलाइट्रा, और डिस्टल हाफ एंड मेम्ब्रेनस होता है। तो इसका मतलब ये हाफ पोर्शन में एलाइट्रा की तरह रिजेंबल करते हैं, इसलिए इनका नाम हेमिलाइट्रा है। हेमिलाइट्रा wings भी प्रोटेक्टिव फंक्शन प्ले करते हैं और फ्लाइंग में हेल्प नहीं करते। और फ्लाइंग के समय ठीक इलाइट्रा की तरह ही फोर wings ऊपर उड़ जाते हैं और इंसेक्ट हाइंड मेम्ब्रेनस wings की हेल्प से फ्लाई करता है। Scaly wings. Scaly wings butterflies and moths में मिलते हैं। बटरफ्लाइज एंड मॉथ्स के wings के ऊपर बहुत सारे छोटे-छोटे माइन्यूट कलर्ड स्केल्स होते हैं। बटरफ्लाइज के wings माइक्रोस्कोप के नीचे स्टडी करें तो आप पाएंगे कि wings पे बहुत सारे छोटे-छोटे फ्लैटेंड स्केल्स मौजूद होते हैं। स्केल्स यूनिसेलुलर सेल्स होते हैं जो कि बॉडी इंटेग्यूमेंट का ही आउटग्रोथ्स होते हैं। स्केल्स विंग सरफेस पे इंक्लाइंड होते हैं और बहुत सारे स्केल्स आपस में ओवरलैप होके insects के wings को एक यूनिक कलर और डिस्टिंक्ट पैटर्न प्रोवाइड करते हैं, जो कि हर इंसेक्ट स्पीसीज का एक कैरेक्टरिस्टिक आइडेंटिफाइंग फीचर होता है। ये स्केल्स पूरे wings को कवर करके रखते हैं और फ्लाइंग के समय हवा को स्मूथली काटने का काम करते हैं, यानी एरोडायनेमिक एफिशिएंसी इंप्रूव करते हैं। साथ साथ ये थर्मोरेगुलेशन यानी टेम्परेचर मेंटेनेंस का भी रोल प्ले करते हैं। एक और बात आप नोटिस करेंगे कि insects के wings का कलर और पैटर्न अपने सराउंडिंग की तरह मैच करता है, जिससे इनके प्रीडेटर इनको दूर से आसानी से स्पॉट नहीं कर सकते, यानी इनमें कैमोफ्लाज की कैपेबिलिटी wings के कारण ही आती है। Membranous wings. Membranous wings transparent membrane like wings होते हैं। ये wings काफी थिन होते हैं और इनके अंदर माइन्यूट होलो वेन्स दिखेगी, जिसके कारण इनमें Wing venation काफी क्लियर विजिबल होता है। जितना ज्यादा Wing venation क्लियरली विजिबल होता है उतने ज्यादा सॉफ्ट wings होते हैं। ज्यादातर insects मेम्ब्रेनस wings होने के कारण ही अच्छे से फ्लाई कर पाते हैं, क्योंकि ये काफ़ी थिन और फ्लेक्सिबल स्ट्रक्चर होते हैं जो आसानी से एयर के अंदर ग्लाइड कर सकते हैं और काफ़ी स्पीड से बीट कर सकते हैं। जैसे कि ऑर्डर डिप्टेरा के मेंबर हाउस फ्लाइज में देखें, इनके फोर wings मेम्ब्रेनस टाइप के होते हैं और हाइंड विंग रिड्यूस्ड होते हैं। ग्रास होपर्स एंड कॉकरोचेस में देखें तो फोर wings हम पढ़ चुके हैं, Tegmina टाइप के होते हैं, लेकिन जो फ्लाइंग में हेल्प करते हैं वो हाइंड wings मेम्ब्रेनस टाइप के होते हैं। इसी तरह बीटल्स में देखें तो फोर wings एलाइट्रा टाइप के होते हैं और हाइंड wings जो फ्लाइंग में हेल्प करते हैं मेम्ब्रेनस टाइप के होते हैं। और बग्स में फोर wings का हाफ पोर्शन एलाइट्रा से रिजेंबल करता है और हाफ पोर्शन मेम्ब्रेनस होता है, यानी इनको हेमिलाइट्रा बोलते हैं। और इनमें भी फ्लाइंग के लिए हाइंड wings मेम्ब्रेनस टाइप के होते हैं। और bees, wasps, dragon flies and damsel flies के अंदर दोनों pair of wings, that is fore wings and hind wings membranous type के होते हैं। हाल्टर्स। ऑर्डर डिप्टेरा के insects जैसे कि ट्रू फ्लाइज एंड मॉस्किटोज, इनमें देखें तो फोर wings मेम्ब्रेनस टाइप के होते हैं और हाइंड wings कंप्लीटली रिड्यूस्ड होते हैं और ये एक नॉब लाइक स्ट्रक्चर होता है और ये फोर wings के साथ वाइब्रेट करता रहता है और एक बैलेंसिंग ऑर्गन की तरह एक्ट करता है, जिससे insects को स्टेबिलिटी मिलती है during their flight. Pseudo halteres. Pseudo का मतलब होता है फॉल्स। सूडो हाल्टर्स मतलब फॉल्स हाल्टर्स, यानी इन wings में इस तरह के wings स्ट्रेप्सिप्टेरा ऑर्डर के मेंबर्स जिन्हें स्टाइलोप्स बोलते हैं उनमें पाए जाते हैं। इनके अंदर फोर विंग हाईली रिड्यूस्ड होते हैं और हॉल्टर की तरह एक नोब लाइक स्ट्रक्चर पाया जाता है, लेकिन हॉल्टर्स में हाइंड विंग हाईली रिड्यूस्ड होते हैं, जबकि सूडो हॉल्टर्स में फोर विंग रिड्यूस्ड फॉर्म होके हॉल्टर की तरह लगता है, इसलिए इस तरह के wings को सूडो हॉल्टर्स बोलते हैं। फ्रिंज्ड wings. फ्रिंज्ड का मतलब होता है जिस तरह से कपड़ों के एंड में।
लॉन्ग थ्रेड्स निकले रहते हैं, उसी तरह से इस विंग टाइप के अंदर wings हाईली रिड्यूस्ड होते हैं और मार्जिन्स के एंड पे लॉन्ग हेयर्स निकले रहते हैं, जिसके कारण इन wings का अपीयरेंस फेदर लाइक होता है। ये छोटे-छोटे फेदर लाइक wings थ्रिप्स में मिलेंगे। बाकी Insect wings की तरह ये काफी तेज बीट नहीं कर सकते क्योंकि ये डेलिकेट टाइप के wings होते हैं और इनके कारण थ्रिप्स केवल हवा में स्विम कर सकते हैं। फिशर्ड wings, फिशर का मतलब होता है लॉन्ग क्रैक्स। ये wings प्लूम मोथ्स में पाए जाते हैं। इन wings के अंदर फोर एंड हाइंड wings में क्रैक्स होते हैं। Fore and hind wings longitudinally divided होते हैं और फोर wings में two arms and hind wings में थ्री आर्म्स होती है और ये wings एक फोर्क लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं। साथ में इनकी मार्जिन्स पे छोटे-छोटे हेयर्स प्रेजेंट होते हैं जो इन्हें फ्लाइंग में हेल्प करते हैं। कमेंट्स में इस क्वेश्चन का आंसर जरूर करें।
Learn agriculture with us, learn a lot skill, learn a lot skill, learn agriculture with agridots, learn agriculture with agridots. Enjoy learning.